Hello students, welcome back to PrepON. आजकल हम लोग MCQs कर रहे हैं based on certain themes. Hope you people are enjoying these questions. These questions are very very important for your prelims 2024. History के, पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस हम कर चुके हैं। आज करते हैं पार्लियामेंट पे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके कंसेप्ट्स को भी चेक करेंगे और आपको रिवाइज भी कराएंगे। I am Rahul Swaroop. I take classes on history and polity for UPSC exams. चलिए शुरू करते हैं पार्लियामेंट के questions. Consider the following statements about the disagreement between over bills between the two houses. दो हाउसेस के बीच में अगर बिल्स को लेके कोई डेडलॉक है, कोई डिसएग्रीमेंट है, गतिरोध है, तो उसके बारे में स्टेटमेंट्स हैं। Any disagreement over constitutional amendment bills under article 368 can be resolved by voting together. अगर संविधान संशोधन विधेयक पर कोई भी प्रॉब्लम है दोनों हाउसेज में, तो वो दोनों साथ बैठ के जॉइंट सिटिंग में साथ बैठ के वोट कर सकते हैं। पहला statement, a bill considered in a joint sitting, और जो भी बिल जॉइंट सिटिंग में कंसिडर होता है requires majority of those present and voting for its passage under article 108। और 108 आर्टिकल में जब भी जॉइंट सिटिंग होती है किसी बिल पर, उस बिल को पास करने के लिए मेजॉरिटी जो चाहिए होती है वो present as well as voting चाहिए होती है। इनमें से कौन सा करेक्ट है? तो पहला तो गलत है। आर्टिकल 368 में लोकसभा राज्यसभा दोनों को बराबर के अधिकार हैं। अगर दोनों में से एक भी हाउस ने पास नहीं किया तो इस पर जॉइंट सिटिंग नहीं हो सकती, दोनों ही हाउसेस को पास करना पड़ेगा स्पेशल मेजॉरिटी से। अगर दोनों में से एक भी हाउस राजी नहीं है तो संविधान संशोधन नहीं हो सकता, इस पर जॉइंट सिटिंग संभव नहीं है। लेकिन आर्टिकल 108 में जो और बिल्स होते हैं जिन पर जॉइंट सिटिंग एप्लीकेबल होती है ऑर्डिनरी बिल्स पर, वहां पर अगर उसे पास कर, करना है दोनों हाउस साथ बैठते हैं और यही मेजॉरिटी चाहिए जिसे हम सिंपल मेजॉरिटी कह देते हैं। तो जॉइंट सिटिंग में बिल पास करने के लिए कौन सी जॉइंट सिटिंग, जो आर्टिकल 108 में होती है, इसमें सिंपल मेजॉरिटी चाहिए है। तो ये बिल्कुल सही है, दूसरा सही है, पहला सही नहीं है। तो B is the answer. Consider the following statements about Indian political system. Indian political system के बारे में statements. Members of parliament from all the political parties are constitutionally eligible to become part of union government. देखिए, कल भी मैंने बताया था, पिछले लेक्चर्स में कई बार बताया है, जब भी एवरी और ऑलवेज इस तरीके के एडवर्ब्स इस्तेमाल हों, क्वालिफायर्स इस्तेमाल हों, तो हमेशा ध्यान दीजिए कहीं ना कहीं क्वेश्चन में भी कंसेप्ट होगा।
तो ये कह रहे हैं members of MPs of all the political parties are constitutionally eligible, constitutionally eligible to become part of union government. मतलब जितने भी एमपीज हैं लोकसभा राज्यसभा में सभी केंद्र सरकार में मंत्री बनने के लिए एलिजिबल हैं संवैधानिक तौर पे। पहला statement, only elected not nominated members of parliament can become part of union government. सिर्फ इलेक्टेड मेंबर्स ही पार्लियामेंट के एमपी मिनिस्टर बन सकते हैं, नॉमिनेटेड नहीं बन सकते। All the executive actions of the union are expressed to be taken in the name of prime minister. Bharat सरकार के जितने भी काम होते हैं वो प्रधानमंत्री के नाम पे लिए हुए माने जाते हैं। इनमें कौन सा सही है? तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मिनिस्टर बनने के लिए सिर्फ एमपी होना ज़रूरी है। The basic qualification of to become a minister is MP, article 75 clause 5, जिसके अनुसार मंत्री बनते समय एमपी भले ही ना हो, लेकिन छः महीने में एमपी बन ही जाना होगा। छः महीने में तो एमपी बन ही जाएँगे, इसलिए मंत्री अल्टीमेटली एमपी बनना ज़रूरी है। अब ये तो पॉलिटिकल सिस्टम कहता है जिस पार्टी का बहुमत है, जिस गठबंधन का बहुमत है, मंत्री वहीं से बनेगा, लेकिन संभव है, एलिजिबिलिटी तो है कि मंत्री बनने के लिए बस एमपी होना चाहिए, वो रूलिंग पार्टी का हो या ना हो, मतलब मेजॉरिटी पार्टी का हो या ना हो। तो ये स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन ये गलत है कि ओनली इलेक्टेड, मैंने कहा एमपी होना चाहिए, एमपी नॉमिनेटेड भी होते हैं, तो नॉमिनेटेड एमपी भी एलिजिबल तो है मंत्री बनने के लिए। पॉलिटिकल सिस्टम को देखें, प्रैक्टिकलिटी को देखें तो शायद ना ही बनाए जाएँ, क्योंकि जो जीत के आते हैं उनका दावा पहले है, लेकिन बनाए जा सकते हैं। All the executive actions of the union are taken to be are taken in the name of president. देश के सारे काम, यूनियन के सारे काम राष्ट्रपति के नाम पे लिए हुए माने जाते हैं आर्टिकल 53 के अनुसार, इसलिए ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाता है। तो पहला सही है, बाकी दोनों गलत हैं। इस तरीके से आपकी छोटी-छोटी चीज़ें जो आपको पता है वो रिवाइज हो जाती है। कई बार इन चीज़ों पर ध्यान हम नहीं दे पाते हैं। Withdrawal from the Consolidated Fund of India require parliamentary approval. अगर, अगर हमें सीएफआई से कोई भी पैसा निकालना है तो पार्लियामेंट्री अप्रूवल चाहिए है, पहला statement. No demand of grant shall be made except on the recommendation of president. और कोई भी डिमांड ऑफ ग्रांट, बजट में जो डिमांड्स आती हैं, पास होती हैं, ग्रांट बन जाती हैं, तो कहने का मतलब है कि कोई भी डिमांड ऑफ ग्रांट नहीं दी जाएगी, बनाई जाए, दी जाएगी जब तक राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन उस पर ना हो। तो ये तो सही है, कल भी मैंने किसी क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया था कि no demand of grant shall be made except on the recommendation of president.
और सी एफ आई से पैसा निकालना है तो पार्लियामेंट्री अप्रूवल ज़रूरी होता है। तो दोनों स्टेटमेंट सही हो जाते हैं। Any money withdrawn from C F I requires parliamentary sanction. Parliamentary sanction के बिना सी एफ आई से पैसा नहीं निकलता, तो दोनों ही सही हो जाते हैं। Which of the following powers are always present with the speaker of Lok Sabha? इनमें से कौन सी पावर्स हैं जो लोकसभा के स्पीकर के पास हमेशा रहती हैं? Administrative powers, quasi judicial powers, legislative powers, voting powers. तो इनमें कौन सी पावर्स हैं जो लोकसभा के स्पीकर के पास हमेशा रहती हैं? तो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर तो हमेशा है ही उसके पास, क्योंकि वो, अ, लोकसभा के एडमिनिस्ट्रेटिव हेड भी होते हैं, लोकसभा सचिवालय के हेड माने जाते हैं, तो ये उनके साथ सही है। क्वासी जुडिशियल पावर्स भी हैं, अगर किसी मेंबर को आर्टिकल 102 के तहत सस्पेंड करना है तो आर्टिकल, एंटी डिफेक्शन आर्टिकल 102 के क्लॉज 2 या एंटी डिफेक्शन के लॉ के तहत सस्पेंड करना है, अ, अ, सस्पेंड करना है या पार्लियामेंट में कुछ गड़बड़ हो रहा है उस पर सस्पेंड करना है, तो स्पीकर का फैसला, स्पीकर का इंस्टीट्यूशन इसलिए क्वासी जुडिशियल माना जाता है, ये भी सही है। लेजिस्लेटिव पावर्स भी इनके पास है, बिल्स वगैरह पे ये वोटिंग कराते हैं, नोटिस एक्सेप्ट करते हैं, उस नाते इनके पास लेजिस्लेटिव पावर्स भी होती हुआ करती हैं। वोटिंग पावर्स हमेशा नहीं रहती हैं, अगर किसी बिल पर बराबरी हो जाए तो तो वोटिंग पावर इनके पास है, otherwise as soon as one becomes speaker इनके पास, अ, वोटिंग पावर वापस ले ली जाती है। One who is on the seat of speaker only has casting vote. बराबरी, किसी बिल पे बराबरी हो जाए उसको तोड़ने वाला जो वोट है कास्टिंग वोट कहलाता है। तो हमेशा नहीं है, वोटिंग पावर होती तो है, हमेशा नहीं है। तो 1 2 3 तो ठीक है, लेकिन, अ, उसके अलावा वोटिंग पावर हमेशा है, ये सही नहीं है, इसलिए 1 2 3 4 is not correct. Always word इस्तेमाल हुआ है। Which of the following motions can not be brought against the government in the parliament? इनमें कौन सा मोशन है जो गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं लाया जा सकता? खिलाफ नहीं लाया जा सकता। Confidence motion, no confidence motion, privilege motion, adjournment motion. अब हमको पता है कि एनसीएम लाया जा सकता है, प्रिविलेज मोशन लाया जा सकता है। अगर किसी मंत्री ने कुछ गलत बयान दिया है हाउस को, झूठ बोलने की कोशिश की है, हाउस, हाउस को गुमराह किया है, तो हाउस का प्रिविलेज है सही बात जानने का, तो मेंबर्स का प्रिविलेज वॉयलेट हो जाता है, तो लाया जा सकता है सरकार के खिलाफ। एडजर्नमेंट मोशन भी सरकार के खिलाफ किसी अर्जेंट इंपॉर्टेंट इशू पे लाया जा सकता है, एनसीएम तो लाया जा सकता है। कॉन्फिडेंस मोशन गवर्नमेंट अपने लिए लाती है, जब सरकार को ये प्रूफ करना होता है कि हमारे पास हाउस का कॉन्फिडेंस है, तो ये अगेंस्ट नहीं होता, ये गवर्नमेंट खुद अपने लिए लाती है, इसलिए इसका आंसर ए होगा। अगर यहाँ पर ठीक से नहीं पढ़ेंगे तो सिली मिस्टेक हो जाएगी, इसलिए इसका आंसर ए है। कॉन्फिडेंस मोशन गवर्नमेंट अपने लिए लाती है, बाकी गवर्नमेंट के खिलाफ आते हैं।
Consider the following statements. Under the provisions of anti-defection law, the members of parliament may not have freedom of speech and expression. Anti defection law जो टेंथ शेड्यूल में होता है, उन्नीस सौ पिचासी में ऐड हुआ था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से, उसके तहत जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है, हो सकता है उनको freedom of speech and expression पूरा ना मिल पाए। दूसरा, anti defection law works more on the basis of accountability than stability on the part of the government. Anti defection law का लॉजिक ये है, बेसिस ये है कि सरकार की अकाउंटेबिलिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टेबल गवर्नमेंट रही है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए anti defection law, anti defection law में ये स्टेटमेंट तो सही हो जाता है क्योंकि उसमें, अ, अ, जब क्या कहते हैं, अ, अ, ये हो जाता है, पार्टियाँ आदेश दे देती हैं, विप जारी कर देती हैं, W H I P whip जारी कर देती हैं, तो फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बाउंड हो जाते हैं पार्टी की विप मानने के लिए। जब पार्टी ने कहा यस तो यस करना है, पार्टी ने कहा नो तो नो करना है। इसका मतलब एंटी डिफेक्शन लॉ में ऐसा हो सकता है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो ना बोल पाए जो वो बोलना पा-, चाहता है, उसे पार्टी की बात मानना ज़रूरी हो जाती है। तो स्टेटमेंट सही है, they may not have freedom of speech and expression होगा उनके पास, लेकिन ऐसा भी हो सकता है ना रहे। Anti defection law works more on the principle of stability than accountability. Accountability नहीं, स्टेबिलिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा केटो होलोन केस में कि अगर मेंबर्स का speech of expression, speech and expression जाता है, जाने दीजिए, सरकार स्टेबल रही है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए stable government is more important than freedom of speech and expression. इसलिए आसानी से लोग अपनी पार्टियां चेंज ना करें, इस उद्देश्य से हमने बनाई, क्योंकि लोग पार्टियां चेंज कर देते हैं तो सरकारें गिर जाती है। इसलिए स्टेबल गवर्नमेंट का उद्देश्य ज़्यादा बड़ा उद्देश्य है एंटी डिफेक्शन लॉ के पीछे, इसलिए इसको हम कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, it is more on stability than accountability. ठीक है, तो दूसरा गलत है, पहला सही है। Consider the following statements about Parliament. It is the constitutional duty of the President to address both the houses sitting together at some occasions. ये राष्ट्रपति की संवैधानिक ड्यूटी है to address both the houses sitting together on some occasions. बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति संवैधानिक तौर पे बाउंड है कि जब साल का पहला सेशन का पहला दिन होगा बजट सेशन का, तो ब-, वो कर, उनको दोनों हाउसेज को साथ संबोधित करेंगे, और जब नई लोकसभा बनती है तो फिर से एक साथ संबोधित करेंगे। बिल्कुल सही है। It is the constitutional necessity, necessity to conduct at least three parliamentary sessions in a year. साल में कम से कम तीन पार्लियामेंट्री सेशन हो, यह संवैधानिक नेसेसिटी है, ये भी गलत है। संवैधानिक नेसेसिटी दो सेशंस की है। कल मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि कम से कम दो सेशंस, दो सिटिंग के बीच का गैप कम से कम छः महीने से ज़्यादा नहीं होने, छः महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसका मतलब साल में दो बार तो सेशन होगा ही होगा, तीन चार पाँच भी हो सकता है। तो ये तीन का नहीं है, नेसेसिटी दो की है, तो ये भी गलत हो जाता है। The chairman of the Rajya Sabha being non member does not have right to vote on any occasion in the house. Rajya Sabha के चेयरमैन राज्यसभा के मेंबर नहीं होते, इसलिए उन्हें कभी भी राज्यसभा में वोट देने का अधिकार नहीं होता। ये गलत हो जाता है क्योंकि जब कास्टिंग वोट की नौबत आती है, किसी बिल पर बराबरी हो जाए तो राज्यसभा चेयरमैन के पास वोट देने की पावर है। ये बात सही है कि वो मेंबर राज्यसभा के नहीं होते, तो ये भी गलत हो जाता है कि उनके पास वोट देने की पावर कभी भी नहीं है, ये भी गलत है। Deputy Speaker of Lok Sabha cannot exercise his right to vote except in case of equality of votes if he is presiding of the house. अगर स्पीकर अपनी पद पे, स्पीकर नहीं है अपनी चेयर पे, आज डिप्टी स्पीकर हाउस को प्रिसाइड कर रहे हैं, तब उनका जो ऑर्डिनरी वोट देने का अधिकार है किसी मुद्दे पर वो ख़त्म हो जाता है, उनके पास भी बस कास्टिंग वोट होगा। जब स्पीकर उधर बैठे हैं, स्पीकर जब डिप्टी स्पीकर ऑर्डिनरी मेंबर बन के बैठे तब तो उनके पास किसी भी मुद्दे पर वोट देने का अधिकार है, लेकिन आज वो चेयर कर रहे हैं, चेयर कर रहे हैं तो उसके पास पहला वोट चला जाएगा, कास्टिंग वोट की पावर हुआ करेगी, ओनली कास्टिंग वोट की पावर होती है। हेंस, हेंस, अ, ये भी गलत हो जाता है, ठीक है। Deputy speaker of the Lok Sabha can not exercise right to vote except in case of equality of votes, ये सही है, फोर सही हो जाता है। तो ये पहला सही है, चौथा सही है, दो तीन गलत हैं, तो इनमें कौन सा है? पहला एंड चौथा, first and four are correct. Which of the following factors strengthen a democratic political system? Democratic political system को इनमें से कौन से फैक्टर्स हैं जो स्ट्रेंथन करते हैं? फ्री एंड इंडिपेंडेंट थिंकिंग बिल्कुल सही है। अगर voters have right to think freely, press, press के पास बहुत सारे अधिकार हैं, फ्री थिंकिंग का माहौल है, तो इसका मतलब डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन होगी। डेमोक्रेसी में जितना ज़्यादा व्यू पॉइंट्स आएँगे, जितने विचार आएँगे, उतना ज़्यादा डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन होगी, उतना बेहतर आउटकम आएगा। स्ट्रांग पॉलिटिकल अपोजिशन बिल्कुल सही है। रूलिंग पार्टी के पास अब और रूलिंग पार्टी के पास ही सब सीटें हैं, अपोजिशन नगण्य है, अपोजिशन है ही नहीं। इसका मतलब ये चांसेस हो सकते हैं कि जो रूलिंग पार्टी है वो सारी पावर एज्यूम कर ले, अपनी कंसंट्रेट कर ले अपने हाथ में और मनमानी करे, आर्बिट्रेरी हो जाए। तो अपोजिशन का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज डेमोक्रेसी पे खतरा हो सकता है। Limited franchise awarded to educated few, ये भी बात सही है। अगर कुछ ही लोगों को वोट देने का अधिकार होगा तो डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन नहीं होगी, तो ये, ये डेमोक्रेसी का स्ट्रेंथन नहीं करता है। वन पार्टी डोमिनेंस, इसका एक ही बात है, वन, एक ही पार्टी जीतती है इलेक्शन, और तो इसका मतलब डेमोक्रेसी हो सकता है कि वीक हो जाए, स्ट्रेंथन ना हो। तो इनमें पहले दो फैक्टर्स हैं जो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करते हैं, बाकी दोनों डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन नहीं करते हैं। तो first and two are the answer.
The parliament has no other function except the framing of laws. Parliament के पास कानून बनाने के अलावा कोई और फंक्शन नहीं है, ये गलत है। पार्लियामेंट के पास क्वासी जुडिशियल फंक्शन है, पार्लियामेंट के पास एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है, पार्लियामेंट के पास बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, डेलिबरेटिव फंक्शंस होते हैं, डिस्कशन फंक्शन होते हैं। लॉ बनाना पार्लियामेंट का एक फंक्शन है। Under the due process of law, if the laws if not fair, just and reasonable can be held unconstitutional. बिल्कुल सही है। मेनका गांधी केस में 1978 के मेनका गांधी केस में ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि यस, ये हमारे संविधान में लिखी तो नहीं है बट इसे ही फॉलो करते हैं। अगर कोई कानून बना है और वो फेयर, जस्ट, रीजनेबल नहीं है तो ऐसे कानून को हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार कर देंगे। इसलिए कानून होना पर सफिशिएंट नहीं है, कानून का फेयर, जस्ट और रीजनेबल भी होना ज़रूरी है। तो ये बिल्कुल सही है। Due process law of law 1978 के बाद ही, मेनका गांधी केस के बाद इंडियन ज्यूरिस्प्रूडेंस में इस्तेमाल होना शुरू हो गया। लिखा नहीं है संविधान ने बट फॉलो यही होता है। All the bills except money bills can be returned by the president for the reconsideration of the parliament. सिर्फ मनी बिल छोड़ दें, उसके अलावा जितने भी बिल्स हैं वो राष्ट्रपति पार्लियामेंट के रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। मनी बिल भी नहीं भेज सकते। और आर्टिकल 368 में जो संवैधानिक संशोधन विधेयक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल होता है, वो भी राष्ट्रपति वापस नहीं भेज सकते। तो दो इसलिए गलत हो जाता है कि all the bills except money bill, no, money bill and constitutional amendment bill, both of these, these bills can not be sent by the president back for the reconsideration of the parliament. बाकी बिल्स भेज सकते हैं, तो ये भी गलत हो जाता है। तो ये पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, तीसरा स्टेटमेंट गलत है। तो इनमें से कौन सा सही है? टू ओनली, दूसरा सही है बस। Consider the following statements about parliamentary committees. Parliamentary committees के बारे में है। All parliamentary committees are joint committees, गलत हो जाता है। सारी पार्लियामेंट्री कमेटी जॉइंट कमेटी नहीं होती हैं। लोकसभा में एस्टिमेट्स कमेटी है जो कि ओनली एक्सक्लूसिव लोकसभा कमेटी है, तो गलत है। None of these committees is chaired by any member from opposition. और पार्लियामेंट्री कमेटी में सभी, कोई भी ऐसी कमेटी नहीं है जिसके चेयरमैन अपोजिशन से हो, तो पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन अपोजिशन से ही होते हैं, हमेशा अपोजिशन पार्टी से लिए जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाता है। इस कंसेप्ट्स के बारे में जानना हो आप तो आप प्रेपॉन के और वीडियोस हैं पॉलिटी पे देख सकते हैं, जहां विस्तार से बताया गया है कि पीएसी क्या होती है, कब से ऐसा हुआ कि पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन, अ, रूलिंग पार्टी से ना हो गया अपोजिशन से होने लगा था, तो देख सकते हैं। तो दोनों ही गलत हो जाते हैं।
So these are certain questions again on parliament. यहाँ से आपके कंसेप्ट रिवाइज हो गए हैं और बहुत सी चीज़ें आपको पता लग गई होंगी। Thanks a lot for watching this video. इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आशा है कि ये वीडियोस आपके काम आ रहे होंगे। आप पीछे जितने वीडियोस हैं देख सकते हैं। आपका एग्ज़ाम पास आ रहा है, कुछ ही दिन बाकी हैं। इससे आपका रिवीजन बहुत अच्छा हो जाएगा और अच्छे अच्छे questions history, polity, art and culture, modern, ancient, medieval पे डिस्कस किए हैं। Thank you very much.